चत्रपती सिवाजी महाराज की वीरता के साथ ही उनकी गवन्नेंस और उनके प्रभन कौशल से भी बहुत कुछ सिखने को मिलता है। विशेशकर जल प्रबंधन और नौसेना को लेकर चत्रपति सिवाजी महाराज ने जो कार्य किये वो आज भी भारतिय इतिहास का गवर वढ़ाते हैं। उनके बनाए जल दूर्ग इतनी सताब्दियों बाद भी समंदर के बीच में आज भी शान से खड़े हैं। इस महने की शुरुवात में ही चत्रपति सिवाजी महाराज के राजजा विशेक के 350 वर्ष पूरे हुए हैं। इस अउसर को एक बड़े पर्व की रूप में मनाये जा रहा है। इस दोरान महाराज के राजगर केले में इस से जुड़े भव्य कारखमों का आयोजन किया गया। मुझे आध है कई वर्ष पहले 2014 में मुझे राजगर जाने उस पवित्र भूमी को नमन करने का सववाग्य मिला था। यह हम सब का कर्तव है कि उस आउसर पर हम छत्र पदेश सिवाज महाराज के प्रमंद कौशल को जाने उनसे सीखें इससे हमारे भीतर हमारी विरासत पर गर्व का बोध भी जगेगा और बविश के लिए कर्तव्यों की प्रेणा भी मिलेगी। मेरे प्यारे देश वाच्यों आपने रामायन के उस नन्नी गिलहरी के बारे में जरूर सुना होगा जो राम सेतु बनाने में मदद करने के लिए आगे आई थी। कहने का मटलब ये कि जब नियत साफ हो प्रयासों में इमानदारी हो तो फिर कोई भी लक्ष कठिन नहीं रहता। भारत भी आज इसी नेक नियत से एक बहुत बड़ी चुनावती का मुकाबला कर रहा है। ये चुनावती हैं टीबी की जिसे छए रोग भी कहा जाता है। भारत ने संकल्प किया है दोहजार पचीस तक टीबी मुक्त भारत बनाने का लक्ष बहुत बड़ा जरूर है। एक समय था जब टीबी का पता चलने के बाद परिवार के लोग ही दूर हो जाते थे। उनकी मदद की जा रही हैं। इस अक्षय रोग को जड़ से समाप्त करने के लिए निक्षय मित्रों ने मोर्चा सभाल लिया है। देश में बहुत बड़ी संख्या में विभिन्द सामाजिक समस्ताई निक्षय मित्र बनी है। गाउं देहात में पंचायतों में हजारों लोगों ने खुद आगया कर टीबी मरीजों को गोद लिया है। कितने ही बच्चे हैं जो टीबी मरीजों की मदद के लिए आगया आए हैं। ये जन भागीदारी ही इस अभियान की सबसे बड़ी ताकत है। इसी भागीदारी की वज़े से आज देश में दस लाग से जादा टीबी मरीजों को गोड लिया जा चुका है। और ये पुण्य का काम किया है करीब करीब 85,000 निक्षय मित्रों ने। मज़े खुशी है कि देश के कई सरपंचों ने गराम प्रधानों ने भी ये बिड़ा उठा लिया है कि वो अपने गाउं में टीबी को समाप्त करके ही रहेंगे। नईनिताल के एक गाउं के निक्षय मित्र स्रिमान दिकरसी मेवाडी जी ने टीबी के छे मरीजों को गोड लिया है। ऐसे ही कि नोर की एक ग्राम पंचायत के प्रधान निक्षय मित्र स्रिमान ज्ञान सी जी भी अपने ब्लॉक में टीबी मरीजों को हर जरूरी सहायता उप्रब्त कराने में जुटे हैं। भारत को टीबी मुक्त बनाने की मुहिम में हमारे बच्चे और युवास साधी भी पीछे नहीं है। हिमाचल प्रदेश के उना की साथ साल की बेटी नलीनी सींका कमाल देखिये। बिटिया नलीनी अपनी पॉकेट मनी से टीबी मरीजों की मदद कर रही है। आप जानते हैं कि बच्चों को गुल्लक से कितना प्यार होता है। लेकिन MP के कटनी जिले की 13 साल की मिराक्षी और पच्चिम मंगाल के डायमंड हारबर के 11 साल के बश्वर मुखर जी। दोनों ही कुछ अलग ही बच्चे हैं। इन दोनों बच्चों ने अपनी गुल्लक के पैसे भी टीबी मुक्त भारत के अभ्यान में लगा दिये हैं। ये सभी उधारण भावकता से भरे होने के साथ ही बहुत प्रेरग भी हैं। कम उम्र में बड़ी सोच रखने वाले। इन सभी बच्चों की मैं रदय से प्रसंसा करता हूँ। झाल फसके अभावकता समत्सा करता हैं। करते हैं।